Philosophies of classroom management में एक और मैनेजमेंट स्टाइल है जिसको हम लेसे फेयर मैनेजमेंट स्टाइल कहते हैं। ये पहले जो मैनेजमेंट स्टाइल से बिल्कुल बरक्स है उसके। It is the, it is the extreme opposite of what we have discussed previously. पहले स्टाइल में हमने ये देखा कि जो उस्ताद है वो in full command of the classroom situation है। जो उस्ताद है वो जो है वो एक पुलिसमैन की तरह भी एक्ट कर सकता है, लेकिन इस वाले स्टाइल में, लेसे फेयर स्टाइल में, it is the exact opposite of, of the strong control exercised by the teacher in the classroom. इस मैनेजमेंट स्टाइल में जो उस्ताद है वो उसका क्लास में क्लास कंट्रोल बहुत ढीला है। इस मैनेजमेंट स्टाइल में जो टीचर है, he or she is not in full command of the situation. उन्होंने स्टूडेंट्स को वो मैक्सिमम तौर पर इजाज़त दे देते हैं कि स्टूडेंट्स अपने क्लास में जो करना चाहें वो कर सकते हैं। इसमें बहुत लूज कंट्रोल होता है, students are at liberty to do the things they want. और इसमें बुनियादी तौर पर टीचर ये समझता है कि जब स्टूडेंट क्लास में आता है तो एक फितरी अमल है कि वो एक जिम्मेदार शख्स की हैसियत से बैठता है, क्योंकि बेहतर यह है कि वो बैठे खुद ही जिम्मेदार शख्स की हैसियत से, क्योंकि बहरहाल सीखना उसकी अपनी जिम्मेदारी है। आमतौर पर इस रवैये में बहुत से मसाइल आ जाते हैं। सबसे पहले मसला तो क्लासरूम कंट्रोल का आ जाता है कि स्टूडेंट्स जो हैं उनको जब ये मालूम हो जाता है कि जो टीचर है वो उसने कुछ कहना ही नहीं है, तो फिर it, the classroom can have a very loose control and hence there can be several management issues that can crop up. इस मैनेजमेंट स्टाइल में बहुत रिलैक्स्ड रवैया रखा जाता है और इस मैनेजमेंट स्टाइल में इस चीज़ पर बिल्कुल जोर नहीं दिया जाता कि एक सिस्टमैटिक तरीके के साथ क्लासरूम प्रोसीडिंग्स जो हैं उनका आगाज और इख्तिताम किया जाए। सो, इसमें जो टीचर है वो बेसिकली उसका हैंड्स ऑफ होता है as far as management is concerned. उसका मैनेज Classroom Management के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। टीचर जो है वो ये समझता है कि उसका बुनियादी काम पढ़ाना है, वो क्लासरूम में आएगा, पढ़ाएगा और चला जाएगा, और इसके अलावा जो क्लासरूम कंट्रोल है उससे उसका कोई ज्यादा गहरा ताल्लुक नहीं होता। अब आप ये देखें कि ये वाली जो फिलॉसफी है ये एग्जैक्ट ऑपोजिट है जो हमने इससे पहले की है। इसमें टीचर्स का बिल्कुल जो है वो मुतज़ाद रवैया होता है। पहली वाली फिलॉसफी में हमने देखा कि टीचर फुल कंट्रोल में है और इस वाली फिलॉसफी में हमने देखा कि टीचर जो है उसको क्लासरूम कंट्रोल की कोई ज्यादा परवाह नहीं है। इसमें जो स्टूडेंट्स के मसाइल हैं, जो स्टूडेंट्स के प्रॉब्लम्स हैं, इसके अलावा कोई टीचिंग लर्निंग प्रॉब्लम्स हैं, उन पर भी टीचर का कोई ख़ास कंट्रोल नहीं होता।
इसमें जो टीचर है वो she he or she decides to stay away from the actual classroom proceedings because the teacher thinks that his or her role is to come, disseminate the lesson and go away. The, the remaining problems are linked to the students and the students can solve them on their own. It is not the teacher's responsibility to solve the problems. और हाँ, अगर कोई स्टूडेंट को प्रॉब्लम है तो वो खुद टीचर से बात कर सकता है। टीचर जो है वो बॉदर नहीं करेगी या करेगा कि वो स्टूडेंट के पास जाकर पूछे कि क्या कोई मसला है। अब इस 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 अमल से बहुत से मसाइल पेश आ सकते हैं। बहुत से ऐसे Classroom Management इश्यूज हैं जो सामने आ सकते हैं और जिनके बारे में हम बातें करते आए हैं। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो हैं वो इस चीज़ को देखें कि लेसे फैक्ट जो फिलॉसफी है वो किस हद तक हमने प्रैक्टिस करनी है। आप स्टूडेंट्स को इंडिपेंडेंस ज़रूर दें, मगर उस इंडिपेंडेंस की भी कोई हद होनी चाहिए, क्योंकि बहरहाल जो स्टूडेंट्स हैं, ख़ास तौर पर जो छोटी उम्र के स्टूडेंट्स हैं, वहाँ पर क्लासरूम कंट्रोल जो है वो बहुत मेजर इशू बन सकता है। जो बड़ी उम्र के तालिब इल्म हैं वो इतने जिम्मेदार बहरहाल होते हैं कि आप इस रवैये के साथ पढ़ा सकते हैं, लेकिन छोटी उम्र का जो बच्चा है जिसको बिहेवियरल प्रॉब्लम्स भी ज़्यादा हो सकते हैं, वहाँ पर जो laissez faire style of teaching and learning है वो प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। तो बहरहाल ये एक स्टाइल है, ये एक फिलॉसफी है और टीचर्स इस फिलॉसफी को प्रैक्टिस ज़रूर करते हैं, but this philosophy has to be practiced very carefully in the classroom.